हेलो बच्चों,
मैथ्स माया नगरी में फिर से मैं एक बार आपको बुलाने आया हूं। फिर से इस माया जाल में एक बार ले चलने के लिए आपके बीच हाजिर हुआ हूं। नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे। चैप्टर का नाम है रिलेशंस। ऑलरेडी मैं आप लोगों को सेट्स सिखा चुका हूं। सेट्स के साथ हमारी खूबसूरत सेटिंग हो चुकी है। नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे, रिलेशंस। बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत शानदार चैप्टर है। कैलकुलस की नींव रखने में रिलेशंस एंड फंक्शंस, इन दो चैप्टर्स को सीखना बेहद जरूरी है, बेहद जरूरी है दोस्तों। रिलेशंस को मैं दो पार्ट्स में सिखाता हूं। इस सेशन में हम पार्ट नंबर वन सीखने वाले हैं। रिलेशंस Class-11 के सिलेबस में भी है, क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में भी है। जो Class-11 के सिलेबस में रिलेशंस है वो है रिलेशंस पार्ट वन, और जो क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में रिलेशंस है वो है रिलेशंस पार्ट टू। तो इस सेशन में हम इलेवेंथ क्लास के सिलेबस में जो रिलेशंस है that is relations part one, हम उसी को सीखेंगे। तो इस सेशन में हमारा मोटिव होगा रिलेशंस पार्ट वन, और रिलेशंस पार्ट वन का पहला टॉपिक है Cartesian product of two sets. दो सेट्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट कैसे करते हैं, क्या होता है, सबसे पहले यह सीखना बेहद जरूरी है। उसके बाद हम relation की डेफिनेशन सीखेंगे और उससे रिलेटेड कुछ टर्म्स को सीखेंगे, और यूं करते हुए रिलेशंस पे हमारी कमांड बननी शुरू हो जाएगी। जी हां, तो चलिए आज की हम भन्नाट शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है। यह सबसे पहले जानना बहुत जरूरी है कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है। ठीक है, आपने यहां लिख दिया टू कोमा फोर, यूं ब्रैकेट लगा करके, और यहां सिंपली लिख दिया two and four, two comma four. ठीक है, जब आप यूं लिख देते हो इसका मतलब यह है कि आपके पास दो नंबर्स हैं, एक है टू और दूसरा है फोर। बट जब आप ब्रैकेट बंद करके टू कोमा फोर लिख देते हो इसका मतलब है कि दो नंबर्स हैं टू एंड फोर, और उनका जो ऑर्डर है वो भी इंपॉर्टेंट है, उनका ऑर्डर भी इंपॉर्टेंट है। जी हां, दो नंबर्स जब हम साथ लिखते हैं तो उनका ऑर्डर कई बार इंपॉर्टेंट होता है और कई बार इंपॉर्टेंट नहीं होता। जैसे कि मैं आपसे पूछता हूं कि x square minus six x plus eight equal to zero, आप इनके सॉल्यूशन मुझे निकाल के बताइए कौन कौन से हैं। तो इनके सॉल्यूशन जब आप निकालोगे तो x equal to two and four आएंगे। अगर आप x equal to two and four लिख दें वो भी सही है, और अगर आप x equal to four and two यूं करके लिख दें वो भी बिल्कुल सही है। तो यहां पे जो टू एंड फोर मैंने लिखा है ये है अनऑर्डर्ड पेयर्स। क्या है ये? अनऑर्डर्ड पेयर्स हैं। ध्यान से देखें, अनऑर्डर्ड पेयर्स हैं। लेकिन इसके विपरीत अगर मैं एक्सवाई सिस्टम में अगर मैं एक्सवाई सिस्टम में एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिखना चाहूं, अगर मैं एक्सवाई सिस्टम में एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स लिखना चाहूं तो टू कोमा फोर पॉइंट कुछ यहां मिलेगा मुझको, जिसका एक्स कोऑर्डिनेट टू है और वाई कोऑर्डिनेट फोर है। और फोर कोमा टू पॉइंट मुझको कहीं यहां मिलेगा जिसका एक्स कोऑर्डिनेट फोर है और वाई कोऑर्डिनेट टू है। आप देख सकते हैं यहां पे ये दोनों अलग पॉइंट हैं और इनके कोऑर्डिनेट्स भी अलग हैं। तो यहां पे two comma four and four comma two are two different things, but in this case in this case these two things are same. तो तो यहां पे टू कोमा फोर के दोनों तरफ देखिए मैंने ब्रैकेट लगा दिया, तो ब्रैकेट दो पॉइंट्स के आ, दो मेंबर्स के बीच में कोमा लगा हो और फिर ब्रैकेट लगा हो, वो तभी लगाया जाता है जब ऑर्डर्ड पेयर जब उनका ऑर्डर इंपॉर्टेंट हो, ऑर्डर्ड पेयर का डिस्कशन अपने को करना हो। तो ये है ordered pair of two and four, ठीक है ना। ऑर्डर्ड पेयर है ये, ये क्या है, दो और चार का ऑर्डर्ड पेयर है, ये दो और चार का ऑर्डर्ड पेयर है। और यहां पे एक बात आपको समझ में आई होगी कि ब्रैकेट में टू कोमा फोर यूं लिख दें और ब्रैकेट में फोर कोमा टू यूं लिख दें, ये दो अलग चीजें हैं, ठीक है ना, ये बराबर नहीं है। बात समझ आ रही है आपको? ये दोनों अलग चीजें हैं, ये बराबर नहीं है। तो जब नंबर्स का या कोई भी दो ऑब्जेक्ट्स का ऑर्डर इंपॉर्टेंट होता है तो इस प्रकार से हम ऑर्डर्ड पेयर की फॉर्म में लिखते हैं, और जब ऑब्जेक्ट्स का ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं रहता है तब हम बिना ब्रैकेट के लिखते हैं। तो ऑर्डर्ड पेयर लिखना है तो ब्रैकेट लगा करके लिखिए, और ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, अनऑर्डर्ड पेयर अगर लिखना है तो ब्रैकेट लगाने की कोई जरूरत नहीं है। I hope आपको ऑर्डर्ड पेयर एकदम क्लियर होगा। अब ध्यान से सुनिए जरा, मान लो कोई बोलता है आपको कि if x minus three and y minus five, ये ब्रैकेट लगा दी, ऑर्डर्ड पेयर बना दिया, this ordered pair is equal to three comma nine. कोई अपने को बोल दे कि ये वाला ऑर्डर्ड पेयर इस वाले ऑर्डर्ड पेयर के बराबर है, तो उसको बोलिए भैया यहां पे ऑर्डर है इंपॉर्टेंट, यहां पे ऑर्डर है इंपॉर्टेंट, ये जो x माइनस थ्री है ये थ्री के बराबर होगा और ये जो y माइनस फाइव है ये नाइन के बराबर होगा। तो ये जो x माइनस थ्री है ये थ्री के बराबर होगा और y माइनस फाइव जो है ये नाइन के बराबर होगा। तो कुल मिलाकर के x की वैल्यू को सिक्स होना चाहिए और यहां से देख सकते हैं y की वैल्यू को फोर्टीन होना चाहिए।
ठीक है ना। दो ऑर्डर्ड पेयर अगर इंपॉर्टेंट, दो ऑर्डर्ड पेयर अगर इक्वल हैं तो इक्वल दो ऑर्डर्ड पेयर तभी हो सकते हैं जब उनका ये जो इनिशियल एलिमेंट्स हैं वो आपस में बराबर हों और पीछे वाले जो लास्ट वाले एलिमेंट्स हैं वो आपस में बराबर हों। एकदम क्लियर है? आई होप आपको ऑर्डर्ड पेयर का कॉन्सेप्ट जो है वो एकदम क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब अपन देखते हैं कि Cartesian product of two sets क्या होता है। अब आइए समझते हैं कि दो सेट्स का प्रोडक्ट कैसे करते हैं, दो सेट्स का प्रोडक्ट कैसे करते हैं, I mean Cartesian product कैसे करते हैं। रेने डेस्कार्टे नाम के मैथमेटिशियन थे, उन्होंने सबसे पहले सिखाया, सबसे पहले दुनिया को बताया कि जैसे दो नंबर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो आप, दो रियल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो, प्रोडक्ट उनका निकाल सकते हो, दो वेक्टर्स को भी आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, उनका प्रोडक्ट निकाल सकते हैं, दो वेक्टर को भी आप प्रोडक्ट कर सकते हो, उनका A vector dot B vector भी कर सकते हैं और A vector cross B vector भी कर सकते हैं। और एक चैप्टर है मैट्रिसेस, मैट्रिसेस में भी आपको देखने को मिलेगा कि दो मैट्रिक्स अगर है, मान लो ए और बी दो मैट्रिक्स हैं, तो उनका प्रोडक्ट करना भी संभव है। जिस प्रकार से दो रियल नंबर्स का प्रोडक्ट संभव है, जिस प्रकार से दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स का प्रोडक्ट भी संभव है, जिस तरीके से दो वेक्टर्स का प्रोडक्ट भी संभव है, तो मैट्रिसेस का प्रोडक्ट भी किया जा सकता है। रेने डेस्कार्टे ने बताया कि उसी प्रकार से दो सेट्स का प्रोडक्ट भी किया जा सकता है। उसने कहा जी दो सेट्स का प्रोडक्ट हम कर सकते हैं, कैसे करना है वो भी वो भी रेने डेस्कार्टे ने बताया और नाम दिया कार्टेशियन प्रोडक्ट। कहा कि अगर हमारे पास दो सेट हैं, ध्यान से सुनिए बात को, अगर हमारे पास दो सेट हैं, सपोज एक सेट है वन कोमा टू और दूसरा सेट है बी अलिफ कोमा लैला, अलिफ लैला, ठीक है, अलिफ कोमा लैला, दो सेट हमारे पास हैं ए और बी। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट अगर दो सेट्स का करना है तो ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी यूं लिखा जाता है। ध्यान से सुनिए कैसे लिखा जाता है, ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी। इसको ए इंटू बी नहीं बोलते, ए मल्टीप्लाई बाय बी बोलना भी ठीक नहीं है। जैसे वेक्टर्स में बोलते हैं A vector dot B vector, यहां बोलते हैं A vector cross B vector. Vectors में कभी ऐसे नहीं बोलते A vector into B vector, A vector dot B vector बोलते हैं, यहां A vector cross B vector बोलते हैं। कुछ वैसे ही तरीके से यहां पे भी कुछ उसी अंदाज में, कुछ उसी अंदाज में यहां पे भी ए इंटू बी बोलना सही नहीं है, यहां बोला जाता है A Cartesian product B, A Cartesian product B ऐसे बोलते हैं इसको। तो अब ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी होता क्या है, आइए समझते हैं। अब समझते हैं ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी होता क्या है। ए के जो एलिमेंट हैं वन और टू, वन को अलिफ के साथ लिख दो एक बार, ऑर्डर्ड पेयर बना दो वन का अलिफ के साथ, एक बार वन का लैला के साथ, लैला, ठीक है, मजनू नहीं है यहां पे, कोई बात नहीं, लैला तो है। टू का अलिफ के साथ बनाइए, टू का अलिफ के साथ बनाइए और टू का आप लैला के साथ भी बनाइए। बात समझ में आ रही है आपको? यहां मैंने क्या किया, वन और टू दोनों की सेटिंग अलिफ और लैला के साथ कर दी। वन की सेटिंग अलिफ के साथ भी कर दी, वन की सेटिंग लैला के साथ भी कर दी, टू की सेटिंग अलिफ के साथ भी कर दी, टू की सेटिंग लैला के साथ भी कर दी। तो वन कोमा अलिफ एक ऑर्डर्ड पेयर लिख दिया, फिर वन कोमा लैला, फिर टू कोमा अलिफ, फिर टू कोमा लैला। कुल मिलाकर के मैथमेटिकल भाषा में बात करें तो ए के जितने एलिमेंट्स हैं उनको हर पॉसिबल तरीके से बी के एलिमेंट्स के साथ रख दिया। ए के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको हर पॉसिबल तरीके से बी सेट के एलिमेंट्स के साथ रख दिया। और ये जो ऑर्डर्ड पेयर बन करके जो नया सेट आया है, इस नए सेट को बोलते हैं ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी। यहां पे इंपॉर्टेंट बात ध्यान देने वाली यह है कि ए सेट पहले लिखा है तो पहले एलिमेंट्स जो आएंगे वो ए वाले आएंगे, शुरुआत में जो एलिमेंट्स आएंगे वो ए सेट वाले आएंगे। और ये देखिए बी सेट को बाद में लिखा है तो जो बाद वाले एलिमेंट्स आएंगे उनको देखिए आप, ये बी सेट वाले होंगे, बाद वाले जो एलिमेंट्स होंगे बी सेट वाले होंगे। ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी मैंने आपको बता दिया। अब आप समझें कि बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए क्या होता है। अगर बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए हमको निकालना है तो बताइए क्या होगा। बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए, अब बी के एलिमेंट पहले लिखेंगे, अब अलिफ की सेटिंग करानी पड़ेगी वन के साथ और टू के साथ, ठीक है। तो ये हो जाएगा अलिफ कोमा वन, अगला एलिमेंट होगा अलिफ कोमा टू, फिर थर्ड एलिमेंट होगा लैला की सेटिंग वन और टू के साथ कराएं, Laila comma one, Laila comma one और लैला कोमा टू। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये हो जाएगा बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए। और मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि जब ऑर्डर्ड पेयर का डिस्कशन किया जाता है तो x comma y and y comma x they are two different things. ये ऑर्डर्ड पेयर हैं, x comma y and y comma x are are two different things, ये दो अलग बातें हैं, x comma y and y comma x। बात समझ आ रही है आपको? तो यहां पे अलिफ कोमा वन और वन कोमा अलिफ दो अलग बातें हैं। तो यहां से अपने को आइडिया मिल चुका है कि ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी और बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए ये दोनों बराबर नहीं है, दो अलग बातें हैं। जब कभी भी दो सेट्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट की बात करनी हो, ए और बी दो सेट्स दिए हैं, दोनों का कार्टेशियन प्रोडक्ट अगर करना हो तो आप पूछिए कि बताएं ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी करके दें आपको या फिर बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए करके दें आपको। बात समझ आ रही है? तो इसको सिंपली मैं ए क्रॉस बी बोल रहा हूं, ए क्रॉस बी बोल रहा हूं, समझ जाना मैं ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी बोल रहा हूं, ठीक है ना। तो ए क्रॉस बी जो है वो ये सेट हुआ, बी क्रॉस ए ये वाला सेट है, और आप देख सकते हैं ये वाला जो एलिमेंट है इस सेट का और ये वाला एलिमेंट है, ये अलग अलग ऑर्डर्ड पेयर हैं, बराबर नहीं है, इसलिए ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी और बी क्रॉस ए ये दोनों बराबर नहीं बोले जा सकते, ठीक है। तो A cross B and B cross A are two different things in sets. Clear है एकदम? अब यहां पे देखिए एक और इंटरेस्टिंग बात, ए में हमारे पास दो एलिमेंट थे, बी में हमारे पास दो एलिमेंट थे, ठीक है ना। ए में हमारे पास दो एलिमेंट हैं, बी में हमारे पास दो एलिमेंट हैं, टू इंटू टू किया तो ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी में चार एलिमेंट आए हैं। बात समझ आ रही है आपको? ए में दो एलिमेंट हैं, बी में दो एलिमेंट हैं, तो ए क्रॉस बी में two into two four elements होंगे, ठीक है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स का भी अपने को देखिए यहां से आइडिया लगेगा। मान लो एक सेट ए ले लेता हूं मैं, वन टू थ्री, दूसरा सेट ले लेता हूं बी एक्स कोमा वाई, दूसरा सेट ले लेता हूं बी एक्स कोमा वाई। जल्दी से अपन लिखेंगे ए क्रॉस बी क्या होगा, ए क्रॉस बी क्या होगा, वन कोमा एक्स, वन को एक्स के साथ लिखेंगे, वन को वाई के साथ लिखेंगे, फिर टू को अपन एक्स के साथ लिखेंगे, ठीक है, फिर टू को वाई के साथ लिखेंगे, उसके बाद थ्री को एक्स के साथ लिखेंगे, थ्री को वाई के साथ लिखेंगे। बात समझ आ रही है? तो ये बना है अपना ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी। अब इसमें देखिए कितने एलिमेंट्स हैं, number of elements in A कितने थे, आप यहां देखिए number of elements in A कितने थे, तीन थे। Number of elements in B कितने थे, बी में हमारे पास दो एलिमेंट थे, ए में अपने पास तीन एलिमेंट थे, बी में अपने पास दो एलिमेंट थे। तो ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी में कितने एलिमेंट्स हुए, number of elements in A Cartesian product B कितने हैं, आप खुद ही बताइए, एक दो तीन चार पांच छह, छह एलिमेंट्स हैं, मतलब थ्री इंटू टू सिक्स, ठीक है ना। तो number of elements in A Cartesian product B ये कैसे निकले, number of elements in A Cartesian product B निकले number of elements in A into number of elements in B. Number of elements in A कितने हैं, three, number of elements in B कितने हैं, टू, तो मल्टीप्लाई करके कितना आ गया, सिक्स। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन अपनी क्या है इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन अपनी ये है कि ए और बी में, ए और बी में नंबर ऑफ एलिमेंट्स अगर अपने को मालूम है, ए और बी में नंबर ऑफ एलिमेंट्स अपने को मालूम है, तो ए क्रॉस बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। और एक बात ध्यान से देखिए, ये दो सेट ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर बिल्कुल नहीं है, लेकिन इनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स बराबर हैं। इनमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हैं वो बिल्कुल बराबर हैं। यहां पे देखिए चार एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर भी देखिए आप चार एलिमेंट्स हैं, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो है वो बराबर हैं। दो सेट बराबर नहीं है, लेकिन वो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हैं उन दोनों के अंदर वो बराबर हैं। तो यहां अपन बोल सकते हैं कि number of elements in A Cartesian product B, this will be equal to number of elements in B Cartesian product A. पहली बात तो ये समझनी है कि ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी में और बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ए में नंबर ऑफ एलिमेंट्स बराबर होंगे, और वो किसके बराबर होंगे? वो होंगे N A into N B के बराबर। N A into N B. N A क्या है? एन ए है ए के नंबर ऑफ एलिमेंट और एन बी क्या है? बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये प्रॉपर्टी समझना बहुत जरूरी है। इससे पहले हम ये देख चुके हैं कि ए क्रॉस बी और B cross A in general बराबर नहीं होता, किसी स्पेशल केस में बराबर हो जाए तो एक अलग बात है, इन जनरल बराबर नहीं होता। क्लियर है एकदम? अब ध्यान से देखिए आप कि आ, मान लो मान लो अपन बोलते हैं कि if number of elements in A is equal to P, number of elements in B is equal to Q, तो number of elements in A cross B कितने हो जाएंगे? P into Q हो जाएंगे, ठीक है ना। और उसी प्रकार से number of elements in B cross A भी कितने हो जाएंगे? नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे? Q cross Q into P. Clear एकदम? और यहां पे देखिए अगर A और B में से कोई नल सेट हो, A और B में से कोई नल सेट हो, मान लो A हमारा एक नल सेट है, ठीक है, या इसको कोई सी सेट ले लेते हैं, इसको ले लिया सी सेट, सी हमारा नल सेट है और डी हमारा कोई एक सेट है वन टू थ्री। अगर आप सी कार्टेशियन प्रोडक्ट डी करेंगे, अगर आप सी कार्टेशियन प्रोडक्ट डी करेंगे तो अब इसके अंदर कोई एलिमेंट ही नहीं है, तो इसके एलिमेंट्स का इसके साथ ऑर्डर्ड पेयर बन ही नहीं पाएगा, तो सी कार्टेशियन प्रोडक्ट डी भी क्या हो जाएगा? एक नल सेट हो जाएगा। सी कार्टेशियन प्रोडक्ट डी भी एक नल सेट हो जाएगा। तो सीधी सी बात है, नोट करने वाली बात है, नोट करने वाली बात है कि if A Cartesian product B अगर नल सेट है, अगर A Cartesian product B null set है, तो इसका मीनिंग हम निकालेंगे देन हम मीनिंग निकालेंगे, आइदर, आइदर ए हमारा नल सेट होगा, या तो ए हमारा नल सेट है, ठीक है, ए हमारा नल सेट है, या फिर बी हमारा नल सेट है, हो सकता है बी हमारा नल सेट हो, और ये भी हो सकता है कि ए और बी दोनों हमारे नल सेट हों, ए और बी दोनों हमारे क्या हो, नल सेट हो। तो कभी भी ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी अगर नल सेट आ जाए तो ये सीधी सी बात है समझने वाली कि दोनों सेट्स में से कोई एक सेट तो पक्का नल सेट होगा, हो सकता है दोनों के दोनों भी हमारे नल सेट्स हों। क्लियर है? कार्टेशियन प्रोडक्ट होता क्या है, कार्टेशियन प्रोडक्ट की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, number of elements Cartesian product के कैसे निकलते हैं, आई होप आपको सारी बातें एकदम क्लियर होंगी, राइट। मूव करते हैं आगे, मूव करते हैं आगे। कार्टेशियन प्रोडक्ट को समझने के बाद अब हमको समझना है रिलेशंस क्या होती हैं, ठीक है। कार्टेशियन प्रोडक्ट को समझने के बाद अब हमको समझना है कि रिलेशंस क्या होती हैं। समझेंगे बिल्कुल दिल लगा के ध्यान से समझेंगे, ठीक है ना। रिलेशंस तो आप लोगों को भी मालूम होगा, है ना। मेरी आपके साथ एक relation है, है ना, टीचर स्टूडेंट की relation है, ठीक है ना, टीचर स्टूडेंट की relation है। दो लोगों के बीच में relation हो सकती है, हो सकता है ना भी हो। उसी प्रकार से मैथमेटिक्स में भी दो नंबर्स के बीच में, दो वेरिएबल्स के बीच में, या यूं कहूं दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में कोई relation हो सकती है, और ऐसा भी हो सकता है ना हो, और ना हो तो कोई relation डिफाइन की जा सकती है। मैं बस मोटा मोटी आपको यह बताना चाहता हूं कि जो रिलेशंस हम सीखने वाले हैं, ये हम दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में relation क्या होती है ये सीखेंगे। मैथ्स में relation दो नंबर्स के बीच में हो सकती है, दो वेरिएबल्स के बीच में हो सकती है, एक नंबर वेरिएबल के बीच में हो सकती है, या इन जनरल दो एलिमेंट्स के बीच में हो सकती है, ठीक है। और एलिमेंट्स कहां मौजूद होते हैं? सेट्स में। एलिमेंट्स कहां मौजूद होते हैं? सेट्स में। तो मैथ्स में दो सेट्स लिए जाते हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात को। अगर ये कहानी, इंट्रोडक्टरी कहानी अगर आपको समझ में आ गई तो रिलेशंस में कभी टेंशन नहीं होने वाली आपको, ठीक है। मान लो हमारे पास दो सेट्स हैं, ध्यान से सुनना, ये है सेट ए और ये है सेट बी। हमारे पास हैं दो सेट्स, सेट ए और सेट बी। सेट ए के जो एलिमेंट्स हैं वो हैं one, two, three, four and five. Set B के जो एलिमेंट हैं वो हैं वन, टू, फोर, नाइन और टेन। ध्यान से देखिए, सेट ए के एलिमेंट्स को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए, सेट बी के एलिमेंट्स को आप ध्यान से देखिए, ठीक है ना। Relation अपन डिफाइन करने वाले हैं, relation डिफाइन करने वाले हैं। चलते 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 इस राह पे न जाने कब अलग हो जाएंगे हम, चलते चलते इस राह पे न जाने कब अलग हो जाएंगे हम, न जाने कब तुम्हारी दुखती रग हो जाएंगे हम। चलते चलते इस राह पे न जाने कब अलग हो जाएंगे हम, न जाने कब तुम्हारी दुखती रग हो जाएंगे हम। खैर वापस आते हैं यहाँ पे। सेट ए है, सेट बी है। अब जो relation है, relation को जनरली कैपिटल आर से डिनोट किया जाता है। कोई भी relation हो मैथ्स में उसको जनरली अपन कैपिटल आर से डिनोट करते हैं, generally denoted by denoted by capital R. ऐसा नहीं है कि कैपिटल आर से डिनोट करना कोई हार्ड एंड फास्ट रूल है, आप डब्ल्यू से, पी से, आर वन से, are to से डिनोट कर सकते हो, लेकिन अच्छा लगता है कैपिटल आर से डिनोट करते हैं सब लोग, तो अपन भी अगर उसी डिसिप्लिन को फॉलो करें that's good. Okay, so relation को कैपिटल आर से डिनोट किया जा सकता है। अब relation जब दो सेट्स के बीच में डिफाइन करते हैं तो वो ए से बी में भी डिफाइन हो सकती है, ए टू बी भी डिफाइन हो सकती है, ए टू बी भी डिफाइन हो सकती है और बी से ए में भी डिफाइन हो सकती है। ये बात समझनी जरूरी है। तो relation को जनरली कैपिटल आर से डिनोट करते हैं और relation जो है that is defined between two sets. Relations जो है, relations will be defined will be defined between two sets. दो सेट्स में रिलेशंस को हम डिफाइन करते हैं, ठीक है ना। कैपिटल आर से जनरली डिनोट करते हैं। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे कैपिटल आर है, relation का नाम लिख दिया कैपिटल आर है, और कैपिटल आर जो relation है वो सेट ए से बी में डिफाइन की गई है, तो इसको यूं रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल आर जो है वो डिफाइन की गई है, capital R is such that, ऐसे दो बिंदियां लगाते हैं पहले, capital R is such that which is defined from capital A to capital B. बात समझ आ रही है? Capital R is a relation. देखिए रीड कैसे करना है, ध्यान दीजिए, रीड कैसे करना है कि capital R is a relation, capital R is a relation, capital R is a relation such that, ये दो बिंदियां होती हैं, सच दैट का सिंबल होता है, मैंने बताया था आपको सेट्स के अंदर कि सच दैट का सिंबल होता है, ठीक है। Capital R is a relation such that it is defined from set A to B, ठीक है ना। और अगर मान लो बी से ए में, बी से ए में मान लो एक डब्ल्यू relation डिफाइन कर दें हम, तो उसको कैसे डिनोट करेंगे? उसको डिनोट करेंगे इस प्रकार से, W is a relation such that, It is defined from B to A. बात समझ में आ रही है? तो ए से बी में अगर relation डिफाइन कर रखी हो तो यू डिनोट किया जाता है, R is a relation such that it is defined from set A to set B. Clear है एकदम? चलिए, डब्ल्यू को relation है वो मैंने बी से ए डिफाइन कर दी, बी से ए में भी relation डिफाइन की जा सकती है। अब ए से बी में जो relation डिफाइन की है वो relation है क्या, ये मालूम चल गया। डिनोट कैसे करते हैं ये मालूम चल गया, किन दो चीजों के बीच में मैथ्स में relation को डिफाइन किया जाता है। अब ये भी समझना होगा कि क्या है वो relation. अब मेरे और आपके बीच में एक relation है, बट वो relation क्या है? टीचर स्टूडेंट की relation है। मेरे और आपके बीच में एक आर relation है, आर relation, वो आर relation क्या है? टीचर स्टूडेंट relation, ठीक है ना। तो यहां पे समझते हैं ए और बी में जो आर relation क्या है, ये आर relation क्या है, मान लेते हैं आर relation कुछ ऐसी है, R is a such, R is a relation. देखिए आर is a relation, ध्यान से सुनना, मैंने एक आर relation बनाई यहां पे, आर is a relation, वो कैसी relation है? आर relation में वो सारे जोड़े हैं, वो ए कोमा बी के सारे जोड़े हैं सच दैट ए बिलोंग करता है कैपिटल ए से, बी बिलोंग करता है कैपिटल बी से, और ए का स्क्वायर करने पे बी आता है। ये लिख दिया मैंने, कुछ एक बात समझनी चाहिए। सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है। मैंने आपको बताया था कि सेट्स को रिप्रेजेंट करने के तीन तरीके होते हैं, roster form, set builder form और विजुअल फॉर्म। रिलेशंस को भी रिप्रेजेंट करने के तीन तरीके होते हैं, roster form, set builder form और विजुअल फॉर्म। वही तीन तरीके जिनसे हम सेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, उन्हीं तीन तरीकों से हम रिलेशंस को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहां पे मैंने relation बताई, relation क्या है। अब इस relation को रिप्रेजेंट किया गया है सेट बिल्डर फॉर्म में, मैं आपको रोस्टर फॉर्म में और विजुअल फॉर्म में भी रिप्रेजेंट करके दिखाऊंगा। ये मैंने एक relation आर यहां पे देखिए, relation आर एक डिफाइन की गई है, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है, सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है। आइए इसको रोस्टर फॉर्म में भी लिखते हैं। जैसे ही रोस्टर फॉर्म में लिखूंगा, जैसे ही रोस्टर फॉर्म में लिखूंगा आपको बात समझ में आ जाएगी, आपको बात समझ में आ जाएगी। और जैसे ही विजुअल फॉर्म में लिखूंगा, जैसे ही विजुअल फॉर्म में लिखूंगा, डायग्राम फॉर्म में लिखूंगा, तो बात समझ में ही समझ में नहीं, भन्नाट तरीके से समझ में आ जाएगी। बिल्कुल ध्यान से देखें, गौर फरमाइएगा, इधर बिल्कुल नजरें अपनी गड़ा लीजिए। यहां देखिए आप, मैंने कहा है, मैंने यहां पे कहा है कि relation आर में वो सारे ए कोमा बी होंगे, relation आर में वो सारे ए कोमा बी होंगे सच दैट, ये सिंबल है सच दैट का, सच दैट ए हमारा कैपिटल ए से है, बी हमारा कैपिटल बी का एलिमेंट है, ए हमारा कैपिटल ए का एलिमेंट है, बी हमारा कैपिटल बी का एलिमेंट है, और ए का स्क्वायर बी के बराबर है। ए का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर कीजिए आप, वन का स्क्वायर किसके बराबर है, ध्यान से देखें, वन का स्क्वायर वन के बराबर है। ए का स्क्वायर, ए बोला गया है सेट ए के एलिमेंट्स को, ध्यान से सुनना, ए बोला गया है सेट ए के एलिमेंट्स को, सेट ए के एलिमेंट्स को बोला गया है ए। यहां पे देखिए लिखा हुआ है स्मॉल ए जो है, स्मॉल ए जो है वो कैपिटल ए के एलिमेंट्स हैं, बिलोंग करते हैं स्मॉल ए कैपिटल ए में। स्मॉल बी कैपिटल बी के एलिमेंट्स हैं, कैपिटल बी में पाए जाते हैं स्मॉल बी। स्मॉल बी जो है वो, स्मॉल बी जो है वो इस सेट के अंदर है, स्मॉल बी जो है वो कैपिटल बी सेट के अंदर है। बात समझ आ रही है आपको? स्मॉल ए जो है वो कैपिटल ए सेट के अंदर है, स्मॉल बी जो है वो कैपिटल बी सेट के अंदर है। तो स्मॉल ए स्क्वायर बी के बराबर आता है। तो ये सारे स्मॉल ए हैं, ये सारे स्मॉल ए हैं, ये सारे स्मॉल बी हैं। अब बताइए किसका स्क्वायर यहां मौजूद है? वन का स्क्वायर वन के साथ यहां पे देखिए relation में है वन, और टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आता है, तो टू फोर के साथ relation में है, टू फोर के साथ relation में है क्योंकि टू का स्क्वायर फोर के बराबर है। थ्री जो है वो नाइन के साथ relation में है क्योंकि थ्री का स्क्वायर नाइन के बराबर है। फोर का स्क्वायर सिक्सटीन यहां पे नहीं है तो फोर किसी भी relation में नहीं है, फाइव भी किसी relation में नहीं है। तो यहां पे आपको बात समझनी है, हमारे जो relation आर है, हमारे जो relation आर है वो relation ये कहती है कि ए का स्क्वायर बी के बराबर होना चाहिए। हमें वो ए और बी बताओ, हमें वो ए और बी बताओ कि ए का स्क्वायर बी के बराबर हो, हमें वो ए और बी बताओ कि ए का स्क्वायर बी के बराबर हो। तो वो ए और बी ये हैं, ए वन बी वन, यहां पे देखिए A one B one, A one B one, A two B four, A two B four, A three B nine, A three B nine. बात समझ आ रही है? ए थ्री बी नाइन। तो देखिए वन वन आपस में relation में है, टू फोर आपस में relation में है, और जो थ्री नाइन है वो आपस में relation में है। बात समझ आ रही है आपको? तो यहां बोलेंगे कि one is related with one, one is related with one, one जो है वन से रिलेटेड है, टू जो है वो फोर से रिलेटेड है, two is related with, two is related with four and three is related with nine, three is related with nine. इस बात को यूं भी लिख सकते हैं, वन is related with one, ऐसा भी लिख सकते हो आप। टू इज रिलेटेड विद फोर है तो two is related with four, यूं भी लिख सकते हो आप। थ्री is related with nine है, three is related with nine, ऐसा भी लिख सकते हो आप, ठीक है ना। ये देखिए वन का relation वन से है, टू का आर relation फोर से है, थ्री का आर relation नाइन से है, करेक्ट एकदम। देखिए आर relation की, आर relation की ये जो रिप्रेजेंटेशन थी ये है सेट बिल्डर रिप्रेजेंटेशन, ये हमने सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा।
ये हमने लिखा सेट बिल्डर फॉर्म में। इस relation को देखिए, यहां पे हमने लिखा रोस्टर फॉर्म में, यहां पे रोस्टर फॉर्म में लिखा, और यहां पे भी देखिए relation है, यहां पे भी देख के मालूम चल रहा है कि वन वन से रिलेटेड है, टू फोर से है, थ्री नाइन से है। यहां पे भी देख के मालूम चल रहा है वन वन से है, टू फोर से, थ्री नाइन से है। यहाँ एल्जेब्रिक तरीके से मालूम चल रहा है, टेबल की फॉर्म में मालूम चल रहा है, और यहाँ पे तो देखिए विजुअली भन्नाट तरीके से मालूम चल रहा है कि relation हमारी क्या है। तो इसको बोलते हैं विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ relation. इसको क्या बोलते हैं? Visual representation, visual representation of relation, ठीक है ना। तो relation जो है, देखिए मैं पूरा समराइज कर रहा हूं। Relation दो सेट्स के बीच में होती है, दो सेट्स के एलिमेंट्स के बीच में होती है। कैसी relation है वो, वो हमें बताई जाएगी कि कैसे relation इन दो एलिमेंट्स के बीच में है। जो आप डिफाइन करोगे वही relation बन जाएगी। यहां पे मैंने डिफाइन किया है दो सेट्स के एलिमेंट्स के बीच में relation कि ए स्क्वायर जो है बी के बराबर होना चाहिए, ठीक है ना। ये relation यहाँ पे डिफाइंड थी। तो इसको देखिए, यहाँ पे हमने सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा, यहाँ रोस्टर फॉर्म में लिखा, और यहाँ लिखा विजुअल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे इसकी लिखी है, ठीक है ना। तो देखिए relation दो सेट्स के बीच में होती है, दो सेट्स के एलिमेंट्स के बीच में होती है, करेक्ट है। दो सेट्स के एलिमेंट्स के बीच में relation होती है, और लिखने के तीन तरीके हैं relation को। सेट बिल्डर रिप्रेजेंटेशन है, यहाँ पे रोस्टर रिप्रेजेंटेशन है, और यहाँ पे देखिए विजुअल रिप्रेजेंटेशन है। I hope एकदम क्लियर होगा आपको, ठीक है। अब थोड़ी सी और बातें करते हैं रिलेशंस के बारे में। कुछ आ, कुछ टर्म्स हैं जो रिलेशंस आ, से आ, आ, जो रिलेशंस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो हमको समझनी है। सबसे पहली टर्म है इमेज एंड प्री इमेज, है ना। पहली टर्म्स है इमेज एंड प्री इमेज। समझते हैं इमेज एंड प्री इमेज क्या है। हम ऐसा बोलते हैं कि वन जो है वन, वन की इमेज वन है, ये वाला जो टू है, ये वाला टू, इसकी इमेज फोर है, ये वाला जो थ्री है इसकी इमेज है नाइन। तो जो ए के एलिमेंट्स हैं ये रिलेटेड जिन एलिमेंट्स के साथ हैं, यहां पे वन फोर और नाइन, ये हुई हमारी इमेज। वन फोर और नाइन ये है इमेजेस, और वन टू एंड थ्री ये है प्री इमेजेस। क्या है? Pre images. तो इमेजेस और प्री इमेजेस में आपस में relation होता है, ठीक है ना, ये रिलेटेड होती हैं आपस में। एक दूसरा डायग्राम बना लेते हैं और उसमें बहुत डिटेल में हम समझ लेते हैं, ठीक है ना। देखिए एक और डायग्राम बना लेता हूं मैं। ये हमारा सेट ए है, ये हमारा है सेट बी, ठीक है ना। इस डायग्राम में समझते हैं। सेट ए में एलिमेंट्स हैं वन माइनस वन, ठीक है, zero two and minus two, clear है। यहां पे एलिमेंट्स हैं one two zero three and four, ध्यान से देखिए, करेक्ट है। ए और बी में relation आर डिफाइन की गई है, ए और बी सेट्स में relation आर डिफाइन की गई है। तो सबसे पहले यहां पे लिख देता हूं मैं, R is a relation such that it is defined from set A to set B, ठीक है जी। जो कैपिटल ए सेट है, कैपिटल ए सेट है उसके एलिमेंट्स को बोलेंगे small A, capital B set है उसके एलिमेंट्स को बोलेंगे small B, small B belongs to capital B, मतलब एलिमेंट्स हैं उसके, ठीक है। अब relation आर क्या है? Relation R is such that it contains ordered pair A comma B, where A belongs to capital A, B belongs to capital B and A square equal to B। ये मैंने relation आर डिफाइन कर दी। इस relation को आर वन का नाम दे देते हैं, मान लो क्या नाम दे देते हैं, आर वन का नाम। ये relation आर वन मैंने डिफाइन कर दी ए से बी के बीच में, ठीक है। इस प्रकार से है relation कि ए सेट के जो एलिमेंट्स हैं ए, उनका स्क्वायर करोगे तब जाके बी मिलेंगे, बी सेट्स के एलिमेंट मिलेंगे अपने को, ठीक है। तो वन का जब अपन स्क्वायर करते हैं, जब अपन वन का स्क्वायर करते हैं तो वन आता है, तो इसका मतलब वन जो है that is related with one. Minus one का स्क्वायर करने पे भी वन आता है, तो minus one is related with one, ठीक है। जीरो का स्क्वायर करके जीरो आता है तो zero is related with zero. Two का स्क्वायर करके कितना आता है, four, two is related with four. Minus two जो है उसका स्क्वायर करके ही फोर आता है, तो minus two is also related with four, ठीक है। तो यहां पे अगर अपन प्री इमेजेस देखें, यहां पे प्री इमेजेस देखें, प्री इमेजेस देखें तो प्री इमेजेस कौन सी हैं, one minus one zero two and minus two, one minus one zero two and minus two, ठीक है। इमेजेस क्या है, ये हमारी इमेजेस हैं one zero and four, one zero and four, ये क्या है, इमेजेस। तो इमेजेस क्या है, इमेजेस हमारी हैं वन जीरो एंड फोर। ये हमने देखा है overall images and pre images, पूरी relation में ये सारी प्री इमेजेस थी और ये हमारी होंगी इमेजेस, ठीक है ना। जब एक प्री इमेज इमेज बनती है तो हम यूं बोलते हैं कि प्री इमेज की मैपिंग हुई है, परी इमेज की क्या हुई है? मैपिंग हुई है, और मैपिंग के बाद हमको इमेज मिली है। माइनस वन की मैपिंग हुई है, माइनस वन की मैपिंग के बाद हमको वन मिला है। हम ऐसा बोलते हैं कि जीरो की मैपिंग हुई है और उसके बाद हमको जीरो मिला है। Relation क्या करती है? Relation मैपिंग करती है, दो एलिमेंट्स की मैपिंग करती है। जैसे मुझ में और आप में जो relation है टीचर स्टूडेंट relation, इस relation ने हम, मेरी और आपकी मैपिंग कर रखी है। मैं आपसे रिलेटेड हूं, टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप में मैपिंग हो रखी है मेरी। उसी प्रकार से यहां पे जीरो एलिमेंट की जीरो एलिमेंट के साथ जो है मैपिंग हो रखी है, टू की मैपिंग हो रखी है फोर के साथ, टू की मैपिंग हो रखी है फोर के साथ। तो होता क्या है, ए सेट के एलिमेंट्स की मैपिंग होती है बी सेट्स के एलिमेंट्स के साथ और बनती है एक relation. क्या बनती है? Relation. ए सेट्स के एलिमेंट्स की मैपिंग होती है बी सेट्स के एलिमेंट्स के साथ और बनती है एक relation. जो ए सेट्स के एलिमेंट्स हैं जिनकी मैपिंग हुई है उनको परी इमेजेस बोलते हैं, और जो बी सेट्स के एलिमेंट आपके सामने स्क्रीन पे हैं जिनसे मैपिंग हुई है उनको बोलते हैं इमेजेस। अगर आपसे पूछूं मैं कि वन, मैं आपसे पूछूं टू की इमेज क्या है, मैं आपसे पूछता हूं इमेज ऑफ टू बताइए क्या है, तो आप बोलेंगे इमेज ऑफ टू इज फोर। और मैं आपसे पूछता हूं कि प्री इमेज क्या है फोर की, प्री इमेज बताइए फोर की। फोर की प्री इमेज एक नहीं है, दो हैं, एक टू है और एक है माइनस टू। तो I hope image and pre image का फंडा भी आपको क्लियर होगा। इमेज एंड प्री इमेज का फंडा भी I hope आपको एकदम क्लियर होगा। अब बात करते हैं domain of relation, range of relation, domain of relation. ध्यान से सुनना, ये तीन शब्द बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये तीन डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। डोमेन ऑफ relation, दूसरा बात करेंगे अपन रेंज ऑफ relation की, रेंज, रेंज ऑफ relation, और थर्ड बात करेंगे codomain, codomain of relation. Domain of relation, range of relation and codomain of relation. Relation की डोमेन क्या होती है बताता हूं आपको मैं। डोमेन ऑफ relation को सबसे पहले तो बता दूं, यूं रिप्रेजेंट करते हैं, यूं कैपिटल डी लिख करके फिर उसके नीचे यहां पे इस प्रकार से आर लिख दीजिए, इसका मतलब है डोमेन ऑफ relation, ठीक है ना। ये relation हमारी आर वन है, आर वन है तो इसको बोलेंगे डोमेन ऑफ आर वन। क्या है ये? Domain of relation R one.
डोमेन एक सेट होता है, डोमेन एक सेट होता है, किस चीज का सेट होता है? सारी प्री इमेजेस का सेट होता है, सारी प्री इमेजेस का सेट होता है। तो प्री इमेजेस क्या हैं? One minus one, zero, two and minus two, one minus one, zero, two and minus two. ये सारी प्री इमेजेस का जो सेट बना है, सारी जो प्री इमेजेस का सेट बना है, इसको बोलते हैं डोमेन ऑफ relation. और रेंज ऑफ relation क्या है? रेंज ऑफ relation है, रेंज ऑफ relation को डिनोट ऐसे करते हैं, कैपिटल आर के आगे relation का नाम लिख दो, ये हो जाएगी रेंज ऑफ relation. और रेंज ऑफ relation का मीनिंग है जो इमेजेस हैं, जो इमेजेस हैं उनसे बनने वाला जो सेट है। ये देखिए यहां पे ये जो ये जो इमेजेस हैं, इमेजेस इमेजेस से बनने वाला जो सेट है उसको बोलेंगे रेंज ऑफ relation. तो इमेजेस से बनने वाला सेट हमारा ये हुआ, ध्यान से सुनना, इमेजेस से बनने वाला जो सेट हुआ हमारा वो हुआ रेंज ऑफ relation. अब कोडोमेन ऑफ relation क्या है, पहले बता दूं आपको कि जो कोडोमेन ऑफ relation है उसको डिनोट करते हैं इस प्रकार से, कोडोमेन ऑफ relation को इस प्रकार से डिनोट करते हैं, ठीक है। कोडोमेन ऑफ relation में अपने को दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना, कोडोमेन ऑफ relation में अपने को दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना। पूरा सेट बी जो है, पूरा सेट बी को छाप दो, पूरे सेट बी की फोटोकॉपी कर दो और सेट लिख दो यहां पे, पूरा सेट बी छाप दो आप, वन टू जीरो थ्री फोर, ये बनता है कोडोमेन ऑफ relation. ये क्या बनता है? कोडोमेन ऑफ relation, ठीक है ना। कोडोमेन ऑफ relation में अपने को दिमाग नहीं लगाना, एग्जामिनर अपने आप देगा, सवाल देने वाला अपने आप कोडोमेन देता है। सेट बी जो है इसको पूरा लिख दिया, ये बन जाएगा कोडोमेन ऑफ relation. क्लियर है एकदम? relation की डोमेन एकदम क्लियर है, relation की रेंज एकदम क्लियर है, relation की कोडोमेन एकदम क्लियर है। तो कुल मिलाकर के अपन बोल सकते हैं कि जो डोमेन है relation की, डोमेन का मीनिंग है set of set of all pre images, pre images. Range का मीनिंग क्या समझे? रेंज है set of all images, set of all images. और कोडोमेन का क्या मीनिंग समझे? कोडोमेन ऑफ relation का मीनिंग समझे complete set B, complete set B को बोलेंगे कोडोमेन ऑफ द relation. और एक खास बात नोट करने वाली है, एक एक भयंकर बात यहां पे नोट करने वाली है कि जो रेंज है ना, रेंज रेंज हमेशा कोडोमेन के अंदर ही मिलेगी आपको, सीधी बात है। रेंज और कोडोमेन में रिश्ता यहां पे नोट करना है कि जो रेंज है ना, रेंज यहां पे देखिए, ये जो रेंज वाले एलिमेंट्स हैं, इन देखिए रेंज वाले जो एलिमेंट्स हैं, रेंज वाले एलिमेंट्स मिलेंगे तो सेट बी के अंदर ही, मिलेंगे तो सेट बी के अंदर ही। तो जो रेंज वाले एलिमेंट्स हैं उनसे रेंज वाले एलिमेंट्स को बोलेंगे कि भाई वो बी सेट का ही पार्ट है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो रेंज है वो कोडोमेन का ही एक सबसेट होगी, वो कोडोमेन का ही एक सबसेट होगी और कोडोमेन के बराबर भी हो सकती है, कोडोमेन के बराबर भी हो सकती है। क्योंकि मान लो, मान लो यहां पे रूट टू भी होता, यहां रूट टू भी होता तो स्क्वायर होके टू के साथ मैपिंग हो जाती, और यहां पे अगर मान लो यहां पे रूट थ्री भी होता तो स्क्वायर होकर के थ्री के साथ मैपिंग हो जाती। तो अगर रेंज में भी सारे एलिमेंट्स आ जाएं तो कोडोमेन और रेंज क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। अदरवाइज कोडोमेन जो है वो रेंज से छोटी रहेगी, सबसेट रहेगी। ये एक इंपॉर्टेंट बात अपने को नोट करनी है। क्लियर एकदम? रेंज जो है that is a subset of codomain, ठीक है, range is a subset of codomain. लिख देता हूं यहां पे मैं, range is a is a subset of subset of codomain. Range जो है वो कोडोमेन का ही एक सबसेट होता है। क्लियर है? सो आई थिंक आपको जो relation है वो समझ में आ चुकी है, क्या होगी, दो सेट्स के बीच में होती है relation, ठीक है ना। Relation में इमेज, परी इमेज, डोमेन, कोडोमेन, रेंज की पूरी कहानी आई होप आपको समझ में आई होगी, ठीक है। अब देखिए आपको एक और शानदार बात बताता हूं। Relation और कार्टेशियन प्रोडक्ट में एक रिश्ता होता है। रिलेशंस और कार्टेशियन प्रोडक्ट, रिलेशंस और कार्टेशियन प्रोडक्ट में एक खास किस्म का रिश्ता होता है, वो समझना है। रिलेशंस और कार्टेशियन प्रोडक्ट में क्या रिश्ता होता है मैं आपको समझाता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात, कार्टेशियन प्रोडक्ट भी दो सेट्स के बीच डिफाइन होता है। यहां बना लेता हूं मैं, जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है, ध्यान से देखें, कार्टेशियन प्रोडक्ट दो सेट्स के बीच में डिफाइन होगा। यहां मान लो ए है, यहां बी है, तो कार्टेशियन प्रोडक्ट दो सेट का होगा। और जो relation है, यहां बना लेते हैं वापस से दो सेट को फोटोकॉपी कर लेते हैं फिर से, relation भी दो सेट्स के बीच में होती है, ठीक है। अब दो सेट्स ले लेते हैं, मान लो दो सेट्स ले लेते हैं मान लो अपन, आ, एक ले लिया सलमान, ठीक है, विवेक, सलमान विवेक एंड ले लेते हैं अपन डॉन, सलमान विवेक एंड डॉन, ठीक है। तीसरा ले लेते हैं, आ, हाँ सेट बी ले लेते हैं ऐश्वर्या, ऐश्वर्या एंड हनी सिंह, ठीक है, हन्नी भाई, सलमान विवेक डॉन, और बी सेट ले लिया ऐश्वर्या एंड हनी, ठीक है ना। सेट ए क्या है, Salman Vivek Don, B set क्या है, Aishwarya and Honey, yo yo Honey Singh. So अब देखिए सेट ए और बी का कार्टेशियन प्रोडक्ट आप बनाइए, वो क्या होगा, ए और बी का जब कार्टेशियन प्रोडक्ट आप बनाएंगे तो एस के साथ सब कुछ लिखना पड़ेगा, एस के साथ ए भी लिखना पड़ेगा, सलमान के साथ ऐश्वर्या भी, अब नहीं तो कभी तो थी ही, ठीक है। एस ए, फिर एस एच, एस एच, ठीक है, फिर वी ए, विवेक ऐश्वर्या, याद आया होगा कुछ, फिर वी एच, वी एच, ठीक है, फिर डी ए, फिर डी ए, उसके बाद डी एच, डी एच, ठीक है। तो यहां पे देखिए कार्टेशियन प्रोडक्ट जब लिखा मैंने, ए क्रॉस बी लिखा, तो सारी पॉसिबिलिटी लिख दी मैंने। ए के जो एलिमेंट है वो बी के साथ, बी के एलिमेंट्स के साथ जो भी ऑर्डर्ड पेयर बना सकते थे वो मैंने सारा लिख दिया, ठीक है ना। ए कार्टेशियन प्रोडक्ट बी हमारा ये आएगा, आपके सामने है। अब इन दो सेट्स के बीच में मैं relation डिफाइन करता हूं। मैंने एक relation डिफाइन की, relation आर, relation आर मैंने डिफाइन की, ठीक है ना। ये relation आर डिफाइन कर दी, ठीक है ना। एस ए के साथ मैप हो रखा है, वी भी ए के साथ मैप हो रखा है, ठीक है, और डी और एच की आपस में मैपिंग है। डॉन हनी सिंह के साथ मैप्ड है और सलमान और विवेक जो है वो ऐश्वर्या के साथ यहाँ पे मैपिंग उनकी हो रखी है। बात समझ आ रही है आपको, समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो देखिए यहां जो relation मैंने बनाई है, ये relation में कौन से एलिमेंट्स हैं, S comma A, V comma A, D comma H. ध्यान से सुनना मेरी बात को, S comma A, V comma A and D comma H, ये मैंने एक relation आर बना दी। कोई दूसरी relation बनाना भी संभव है, यहाँ पे कोई डब्ल्यू relation भी बना सकते हो आप, आप इनके बीच में एक डब्ल्यू relation भी डिफाइन कर सकते हो। कोई दूसरे relation जिसमें एस ए के साथ रिलेटेड है, मान लो वी एच के साथ रिलेटेड है, या कोई और प्रकार के relation. मैं ये कहना चाहता हूं आप कोई भी relation बना लीजिए, ध्यान से सुनना, अब की जो बात है वो एकदम तहस नहस करेगी सब चीजों को। बड़ी शानदार बात बोलने वाला हूं, पूरी बात ध्यान से समझना। मैं बोल रहा हूं कि आप ए और बी के बीच में कोई भी relation बना लो, आप ए और बी के बीच में कोई भी relation बना लो, वो relation हमेशा हमेशा ए क्रॉस बी का सबसेट होगी। कोई भी relation बना लीजिए आप ए और बी के बीच में, वो हमेशा ए क्रॉस बी का सबसेट पक्का होगी, क्योंकि ए क्रॉस बी ऐसा सेट है जिसमें सेट ए के एलिमेंट्स की सेट बी के एलिमेंट्स के साथ मैप होने की सारी पॉसिबिलिटीज लिखी हुई हैं। रिपीट कर देता हूं, ए क्रॉस बी ऐसा सेट है जिसमें ए के एलिमेंट्स की बी के एलिमेंट्स के साथ मैप होने की सारी पॉसिबिलिटीज लिखी हुई हैं, सारी पॉसिबिलिटीज लिखी हुई हैं। तो जो भी relation बनेगी ए और बी की, जैसी भी मैपिंग होगी, सारी पॉसिबिलिटीज का ही एक पार्ट होगी। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि any relation, any relation, very important statement, any relation, any relation R defined from A to B is a subset of, is a subset of A Cartesian product B. ध्यान से सुनना इस बात को। Any relation R, any relation R which is defined from A to B is a subset of A Cartesian product B. Clear है एकदम? कोई भी relation होगी A और B के बीच में, वो A क्रॉस B का ही सबसेट होगी, क्योंकि A क्रॉस B में सारी पॉसिबिलिटीज कवर कर ली। A सेट्स के जो एलिमेंट हैं, B सेट्स के जो एलिमेंट हैं, वो आपस में जितने भी प्रकार से मैप हो सकते हैं, उसकी सारी पॉसिबिलिटी A क्रॉस B में लिखी जाती हैं। कोई भी relation बनाइए, वो A क्रॉस B का तो सबसेट आना ही आना है। क्लियर है? एक बात तो ये समझ में आनी चाहिए आपको। दूसरी बात मुझे बताएं कि if number of elements in A अगर P होंगे, number of elements in B अगर Q होंगे, A में P एलिमेंट्स हैं, B सेट में Q एलिमेंट्स हैं, तो A क्रॉस B में कितने एलिमेंट्स होंगे? मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया था, A क्रॉस B में होंगे P इंटू Q एलिमेंट्स, ठीक है ना। ये जो A क्रॉस B सेट है इसमें P इंटू Q एलिमेंट्स होंगे। तो मुझे बताएं कि टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स जो हैं, टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स कितने पॉसिबल हैं A क्रॉस B के? A क्रॉस B के टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स जो पॉसिबल हैं वो हैं टू की पावर P इंटू Q।
ए क्रॉस बी में जितने एलिमेंट्स हैं उसको टू के खोपड़ी पे रख दो आप। अगर ए क्रॉस बी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स आप टू की खोपड़ी पे रख दोगे तो क्या निकल के आ जाएंगे, ए क्रॉस बी के टोटल नंबर ऑफ सबसेट्स निकल के आ जाएंगे। और गौर फरमाइएगा कि सबसेट्स ए क्रॉस बी के जो होते हैं उन्हीं को relation बोला जाता है। ए क्रॉस बी के जो सबसेट्स हैं उन्हीं को relation बोलते हैं। यहां पे, यहां पे ए क्रॉस बी का ये एक सबसेट है, ये एक relation है। कोई दूसरा सबसेट होता दूसरी relation होती, कोई तीसरा सबसेट होता तीसरी relation होती, चौथा सबसेट होता चौथी relation होती। उसी प्रकार से मैं बोल रहा हूं कि ए क्रॉस बी के अलग-अलग सबसेट आते चले जाएंगे, अलग-अलग relation बनती चली जाएंगी। तो ए क्रॉस बी के जितने सबसेट्स हैं, ए क्रॉस बी के जितने भी सबसेट्स हैं उतनी ही ए और बी में रिलेशंस डिफाइन की जा सकती हैं। ए क्रॉस बी के जितने भी सबसेट्स हैं उतनी ही ए और बी में रिलेशंस डिफाइन की जा सकती हैं। So total number of relations, total number of relations that can be defined, that can be defined in set A and B are 2 की पावर P into Q। ये फॉर्मूला अपने को नोट करना है, very important. Total number of relations that can be defined from A to B और B to A, A और B सेट में 2 की power P into Q total relations आप डिफाइन कर सकते हो। क्लियर है एकदम? सो relation अपने को समझ में आ गया। Relation से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, image of a relation, pre images of a relation, domain, range, codomain and total relations जो डिफाइन की जा सकती हैं वो भी अपने को क्लैरिटी के साथ समझ में आया है। ठीक है, देखिए एक एग्जांपल के थ्रू इस बात को और क्लियर कर लेते हैं। मान लो सेट ए के एलिमेंट्स हैं, सेट ए के एलिमेंट्स ले लेते हैं अपन अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा। ठीक है, सेट बी के एलिमेंट्स ले लेते हैं अपन चचा, अखंडा, चचा, अखंडा, गोलू, स्वीटी, चचा, अखंडा, गोलू, स्वीटी एंड रविशंकर। ठीक है, ये सेट बी के एलिमेंट्स हैं। तो मुझे बताएं टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितनी डिफाइन की जा सकती हैं ए और बी के बीच में। Total number of relations that can be defined, that can be defined, that can be defined in set A and B. Set A और B में टोटल कितने relation डिफाइन की जा सकती हैं मुझे बताएं। Number of element in A कितने हैं? Number of element in A है एक दो तीन चार। Number of elements in B कितने हैं? एक दो तीन चार पांच। तो A और B में total number of relations define की जा सकती हैं टू की खोपड़ी के ऊपर, टू के खोपड़ी के ऊपर four into five twenty, two की पावर ट्वेंटी। सीधी सी बात है, टू की पावर ट्वेंटी बहुत बड़ा नंबर होता है, उतने relation अपन डिफाइन कर सकते हैं सेट ए और सेट बी में। बात समझ में आई? सो आई होप आपको रिलेशंस का कंप्लीट uh, आइडिया लग चुका है। I hope आपको रिलेशंस का कंप्लीट आइडिया एकदम लग चुका है, ठीक है। तो अब देखिए कुछ सवालों को सॉल्व कर लेते हैं, कुछ क्वेश्चंस को अपन सॉल्व कर लेते हैं। ये देखिए स्क्रीन पे आपके सामने सवाल है, फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने सवाल है। कुछ सवाल अपन सॉल्व करेंगे अभी एकदम मस्त तरीके से। तो सवाल क्या है? Find the domain and range of the relation R. R एक relation है, ठीक है, आर एक relation है। आर relation को यहां आप देख सकते हैं, इधर आप देखिए ये आर relation है, इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है, इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा है। सेट बिल्डर फॉर्म जो है वो एक है छुपी हुई फॉर्म, है ना, ये छुपा के रखती है इंफॉर्मेशन को, वहां से इंफॉर्मेशन निकालनी है तो सेट रोस्टर फॉर्म में लिखना जरूरी है, है ना, रोस्टर फॉर्म में उस सेट को लिखना जरूरी है, ठीक है। तो रोस्टर फॉर्म में आर जो relation है उसको भी लिखेंगे अपन। पहले सेट बिल्डर फॉर्म को डिकोड करते हैं और डिकोड करने से पहले रीड करना आना चाहिए, रीडिंग अच्छी होगी तब डिकोडिंग अच्छी होगी, ठीक है। तो relation आर क्या है? Relation आर में वो सारे एक्स कोमा वाई हैं, पहली बात तो यहां पे समझिए, relation आर में वो सारे एक्स कोमा वाई हैं जो नेचुरल नंबर्स हैं, ठीक है ना। Relation आर में वो सारे एक्स कोमा वाई हैं जो नेचुरल नंबर्स हैं। यहां पे देखिए relation आर में वो सारे एक्स कोमा वाई हैं जो नेचुरल नंबर्स हैं, ठीक है, और एक्स जो है वो छह से छोटा है। अब नेचुरल नंबर्स छह से छोटे कौन से होते हैं? वन टू थ्री फोर और फाइव। एक्स की पॉसिबिलिटीज तो ये होंगी, ठीक है ना, और y की पॉसिबिलिटीज क्या होंगी? Y इसने कहा है कि six plus six by x है, y क्या है? Six plus six by x. तो मुझे बताएं कि जब x की वैल्यू वन डालते हैं, x की वैल्यू जब वन डालते हैं तो y की वैल्यू कितनी आती है? Six plus six twelve, y की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व, मतलब x कोमा y कितना हो गया, वन कोमा ट्वेल्व। जब x की वैल्यू अपन टू डालेंगे यहाँ पे तो six by two three, three plus six nine, x की वैल्यू टू है तो y की वैल्यू क्या है नाइन। x की वैल्यू थ्री डालेंगे, थ्री डालेंगे सिक्स बाई थ्री कितना हो गया, सिक्स बाई थ्री हो गया टू, सिक्स प्लस टू कितना हो गया एट। x की वैल्यू थ्री डाली तो y की वैल्यू कितनी आई एट। x की वैल्यू अगर फोर डाल दी यहाँ पे, x की वैल्यू अगर अपन ने फोर डाल दी यहाँ पे, तो ये आंसर कितना आया, ये आया six plus three by two. ये नेचुरल नंबर नहीं है, y यहां पे लिखा है नेचुरल नंबर होना चाहिए, तो x की वैल्यू जो है फोर यहां पे डलेगी नहीं क्योंकि y natural आएगा नहीं। x की वैल्यू फोर पॉसिबल तो है लेना, लेकिन उसकी मैपिंग नहीं हो पाएगी किसी के साथ, उसकी मैपिंग किसी के साथ नहीं हो पाएगी। x की वैल्यू फाइव भी अगर आप यहां पे डाल देंगे, x की वैल्यू फाइव भी अगर यहां पे डाल देंगे आप, y की नेचुरल वैल्यू नहीं आएगी, तो x की वैल्यू फाइव जो है उसकी भी जो है मैपिंग नहीं हो पाएगी, नहीं हो पाएगी किसी के साथ भी मैपिंग। तो यहां पे सिर्फ ये वो एलिमेंट्स हैं जो relation में मौजूद होंगे। आप देखिए, आप देखिए वन जो है वो ट्वेल्व के साथ रिलेटेड होगा, टू नाइन के साथ, थ्री एट के साथ। x की वैल्यू वन डालते हैं तो y की वैल्यू ट्वेल्व आती है, तो वन कोमा ट्वेल्व relation में होंगे। x की वैल्यू टू डालते हैं तो y की वैल्यू नाइन आती है, टू कोमा नाइन relation में होंगे। x की वैल्यू थ्री डालने पे y की वैल्यू एट आती है तो थ्री कोमा एट relation में होंगे। सवाल में पूछा है find the domain and range of the relation. Domain क्या है, प्री इमेजेस का सेट। डोमेन है प्री इमेजेस का सेट। अब देखिए ये वन टू थ्री ये प्री इमेजेस हैं, तो domain of the relation is a set which contains one comma two comma three. Range of a relation, range of a relation ये है इमेजेस का सेट, इमेजेस का सेट जिसके अंदर होगा twelve comma nine comma eight, twelve comma nine comma eight. Domain और रेंज निकालना बड़ा इजी होता है। अगर आपको सेट बिल्डर फॉर्म में, ध्यान से देखें, सेट बिल्डर फॉर्म में relation दी जाए तो रोस्टर फॉर्म में उसको लिखिए, पहले रोस्टर फॉर्म में आप उसको लिखिए। रोस्टर फॉर्म में लिखने के बाद आपको तुरंत समझ में आ जाएगा प्री इमेजेस कौन सी हैं, इमेजेस कौन सी हैं। प्री इमेजेस का जो सेट होगा डोमेन होगा, डोमेन होगा, और जो इमेजेस का जो सेट है वो क्या होगा, रेंज होगा। ठीक है, डीआर का मतलब है डोमेन ऑफ relation. ठीक है, बहुत शानदार शुरुआत क्वेश्चन सॉल्विंग के साथ हुई है। कंप्यूटर जी स्क्रीन पे next question, find x and y if if this quantity is equal to this quantity then find x and y. बड़ा सिंपल सवाल है। लेफ्ट हैंड साइड एक ऑर्डर्ड पेयर है, राइट हैंड साइड भी एक ऑर्डर्ड पेयर है, तो 4x प्लस थ्री को 3x प्लस फाइव के बराबर होना चाहिए, 4x प्लस थ्री को 3x प्लस फाइव के बराबर होना चाहिए। 3x को लेफ्ट में लेकर के गया, 4x minus three x equal to three को राइट में लेकर के गए, 5 minus three, x equal to two होना चाहिए। यहां पे जो y है, y है वो हो जाएगा माइनस टू के बराबर। ठीक है, इसने पूछा था x और y बताओ, x हमारा टू होगा, y हमारा माइनस टू होगा। बहुत ही सिंपल सवाल है, ऑर्डर्ड पेयर हैं ये, दो ऑर्डर्ड पेयर आपस में बराबर होंगे अगर इनके इनिशियल एलिमेंट्स और इनके जो लास्ट वाले एलिमेंट्स हैं वो क्या हो, बराबर हों। क्लियर है एकदम। मूव करते हैं अगले सवाल के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने है। ठीक है, क्वेश्चन को पहले अच्छे से रीड कर लें, क्वेश्चन को पहले आप अच्छे से रीड कर लें और उसके बाद अपन सॉल्व करेंगे। देखिए सवाल क्या है, if A is a set, A कोई सेट है, फिर आगे लिखा बी सेट है, ये देखिए ए सेट यहां पे लिखा है, यहां पे बी सेट है। बोला है कि स्मॉल ए कैपिटल ए के एलिमेंट्स हैं, स्मॉल बी कैपिटल बी के एलिमेंट्स हैं। Find the set of ordered pairs, find the set of ordered pair, वो ऑर्डर्ड पेयर्स बताओ such that A is a factor of B and A is less than B, A is a factor of B and A is less than B। भाई विजुअली करते हैं सवाल को, विजुअल रिप्रेजेंटेशन का प्रयोग करेंगे और सवाल को सॉल्व करेंगे। सेट ए हमारे पास है, सेट बी हमारे पास है। सेट ए में है two four six nine, set B में है four six eighteen twenty seven and fifty four. Set A के जो एलिमेंट्स हैं उनको स्मॉल ए बोला गया है, सेट बी के एलिमेंट्स को स्मॉल बी बोला गया है। ठीक है, इसने कहा जो ए जो है वो बी का फैक्टर होना चाहिए, ऐसे भी बताओ। ठीक है, मुझे बताओ टू फोर का फैक्टर है क्या? बिल्कुल, फोर के जो फैक्टराइज करते हैं तो टू इंटू टू इस प्रकार से आते हैं। टू जो है वो फोर का एक फैक्टर है, टू फोर का एक फैक्टर है, इसका मतलब टू फोर का फैक्टर होगा तो टू और फोर की relation है। ठीक है, टू सिक्स का भी फैक्टर है, टू एट का भी फैक्टर है, टू ट्वेंटी सेवन का नहीं है, टू फिफ्टी फोर का भी फैक्टर है। ठीक है, तो ऑर्डर्ड पेयर क्या हुए, two comma four, two six के साथ भी relation में है, टू एटीन के साथ भी है, टू फिफ्टी फोर के साथ भी है। ठीक है, अब फोर की बारी आती है। फोर फोर का एक फैक्टर है, ठीक है, फोर सिक्स का नहीं है, एटीन का नहीं है, और फोर जो है वो फिफ्टी फोर का भी नहीं है। तो फोर सिर्फ फोर के साथ relation में है, फोर सिर्फ फोर के साथ relation में है। ठीक है, सिक्स की बारी आती है, सिक्स सिक्स के साथ relation में है, सिक्स एटीन के साथ relation में है, और सिक्स जो है वो फिफ्टी फोर के साथ relation में है। सिक्स जो है फिफ्टी फोर का फैक्टर है, तो six comma six, six comma eighteen, six comma fifty four, ठीक है, ये सारे relation में है। नाइन को देखिए, नाइन की एटीन के साथ relation है, नाइन की ट्वेंटी सेवन के साथ है और नाइन की फिफ्टी फोर के साथ है। तो nine comma eighteen, nine comma twenty seven and nine comma fifty four. बात समझ आ रही है? सवाल में पूछा था वो हमें बताओ ऑर्डर्ड पेयर, ऑर्डर्ड पेयर्स हमको बताने थे, सेट बताना था ऑर्डर्ड पेयर का, तो ये बन गया सारे ऑर्डर्ड पेयर का सेट जो किस कंडीशन को फॉलो करते हो, A is a factor of B and A is less than B। यहां पे A less than B लिखा है, तो A less than B लिखा है तो यहां पे देखिए A और B बराबर है, इसको रब करना पड़ेगा, इसको हटाना पड़ेगा। फोर फोर लिखा है, इनको भी हटाना पड़ेगा। A और B बराबर नहीं होने चाहिए। देखो बराबर है क्या कहीं पे, यहां बराबर नहीं है कहीं पे भी। बाकी देखिए A is less than B है, आप कोई भी एलिमेंट उठा के देख लीजिए, A B से छोटा है, A B से छोटा है। हमसे बोला गया था A जो है वो B से छोटा होना चाहिए, इस बात की कदर करनी है अपने को। A और B बराबर नहीं होने चाहिए, तो ये जो बराबर वाला मैंने यहां पे लिया था इसको अपने को हटाना पड़ेगा। यहां पे जो फोर और फोर का ये वाला जो पोर्शन है इसको हटाना पड़ेगा। फोर फोर की मैपिंग अपने को नहीं लेनी, सिक्स और सिक्स की मैपिंग अपने को नहीं लेनी, क्योंकि ए लेस देन है बी से और ए बी का फैक्टर होना चाहिए, ए बी का फैक्टर भी है, ए बी से लेस देन भी है, है ना। स्मॉल ए कैपिटल ए से बिलोंग करता है, स्मॉल बी कैपिटल बी से बिलोंग करता है। I hope इन क्वेश्चन को रीड करके इनकी इंटरप्रिटेशन के साथ क्वेश्चन सॉल्विंग आपको समझ में आई होगी। करेक्ट है? मूव करते हैं आगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के ऊपर। Given R is a relation which contains x comma y, R एक ऐसे relation है जिसमें वो x comma y होंगे such that x and y जो है होल नंबर हो। X और y क्या है? होल नंबर। और interestingly x square plus y square twenty five है। पहले तो मुझे बताओ कि x square plus y square equal to twenty five, इसको सेटिस्फाई करने वाले होल नंबर्स हैं कौन से? ऐसे कौन से? एक तो x1 है, एक्स वन कहां है? x1 बिल्कुल नहीं है। होल नंबर तो मतलब जीरो से शुरू होते ना, तो एक तो जीरो और y five है, जीरो का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है। बात समझ आ रही है? आ, दूसरा है वन नहीं हो सकता, टू नहीं हो सकता, थ्री और फोर का कॉम्बिनेशन होता है, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर जो है ट्वेंटी फाइव आता है। फिर एक्स फोर और वाई थ्री हो सकता है, एक्स फाइव एक्स फाइव और वाई जीरो हो सकता है। तो इसने पूछा कि मुझे वो एक्स कोमा वाई बताएं, relation आर जो है वो एक्स कोमा वाई से मिलके बनी है जो इसको सेटिस्फाई करते हैं और एक्स वाई होल नंबर है। तो एक तो एक्स कोमा वाई का ऑर्डर्ड पेयर जीरो फोर हुआ, एक जीरो फाइव हुआ, एक थ्री फोर हुआ, एक फोर थ्री हुआ, एक फाइव जीरो हुआ। तो हमारे जो relation आर है, हमारे जो relation आर है उसमें एक एलिमेंट है जीरो कोमा फाइव, एक है थ्री कोमा फोर, नेक्स्ट है फोर कोमा थ्री और लास्ट है फाइव कोमा जीरो। इस relation की डोमेन और रेंज बतानी है। तो जो डोमेन है relation की वो है zero comma three comma four comma five, क्योंकि जो परी इमेज है देखिए जीरो थ्री फोर फाइव ये क्या है, परी इमेज है। इसकी जो रेंज है relation की इमेजेस क्या है? Five four three five four three zero, five four three zero मतलब जीरो थ्री फोर फाइव, रेंज का सेट लिख दिया। ये देखिए ये डोमेन थी, एक्स वाले जो हैं वो डोमेन होती हैं और ये इमेजेस हैं, ये हमारी रेंज का सेट बनेगा। तो डोमेन का सेट लिख दिया, रेंज का सेट लिख दिया। क्वेश्चन में वही पूछा था कि भाई डोमेन और रेंज बताओ, तो आई होप डोमेन और रेंज जो है इस relation की आपको एकदम क्लियर होगी। बात समझ में आ रही है? सो, इस सेशन को हम यहीं खत्म करते हैं। हमने relation के बेसिक्स सीख लिए हैं, इलेवेंथ क्लास में सिर्फ यही है। सो, relation की डेफिनेशन हमने सीख ली, relation का कार्टेशियन प्रोडक्ट के साथ क्या लेना देना है वो भी अपने सीख लिया, relation से रिलेटेड टर्म्स को सीखा, मीनिंग relation का सीखा, और उसके बाद फिर हमने क्वेश्चन सॉल्विंग में कुछ कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई किया। करेक्ट है एकदम। फिर से इस सफर को अलविदा कहना होगा, फिर से मुझे चलना होगा, चलते चलते न जाने कब रास्ते अलग हो जाएंगे, न जाने कब हम तुम्हारी दुखती रग हो जाएंगे। फिर से हम अलविदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, एक बड़ी सी मुस्कुराहट के साथ इस सेशन को हम यस अलविदा कहते हैं। मिलेंगे फिर।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.